Okay, so previous class में मैं आपको लॉजिस्टिक रिग्रेशन समझा रहा था, ठीक है। एंड जैसा कि आपने पढ़ा, लीनियर रिग्रेशन डील करता है y equal to M x plus C से। बोलता है कि मुझे डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट के बीच में जो रिलेशनशिप चाहिए वो होना चाहिए एम एक्स प्लस सी वाला, ऐसा लीनियर रिग्रेशन बोलता है, ठीक है। या मैं ऐसा कहूँ y equal to beta naught plus beta one x, ऐसा भी कह सकते हैं, ठीक। लेकिन लॉजिस्टिक रिग्रेशन बोलता है कि मेरा रिलेशनशिप डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट का ऐसा नहीं होना चाहिए, मुझे नहीं चाहिए ऐसा, मुझे चाहिए ऐसा relationship log of p upon one minus p is equal to beta naught plus beta one x, ऐसा लॉजिस्टिक रिग्रेशन बोलता है। This kind of relationship I require, ठीक। जिसको आपने फर्दर सॉल्व भी करा था, आप e की पावर में ले गए थे p upon one minus p is equal to e की power beta naught plus beta one x, आप ऐसे ले गए थे, ठीक है। फिर आपने मल्टीप्लाई करा था p को यहाँ पर, ओके, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके at the end you find the value of p as one upon one plus e की power minus beta naught plus beta one x. ये जो आपको मिला था रिजल्ट, यही आपका सिग्मॉइड फंक्शन था, ठीक है। और यही लॉजिस्टिक रिग्रेशन के अंदर जो है वो मेन रोल प्ले करता है। लॉजिस्टिक का मतलब यही, मतलब सिग्मॉइड, ठीक है। तो लॉजिट फंक्शन जो आप बोलते हो वो ये है, log of p upon one minus p, और इसी को ही आप इस इक्वेशन को फर्दर सॉल्व करके इस फॉर्मेट में लेकर आ जाते हो। दिस इज कॉल्ड सिग्मॉइड, और इसका प्लॉट कुछ ऐसा बनता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, और ये जीरो से वन के बीच में होता है। This is your threshold point five, ठीक है। तो बाइनरी क्लासिफिकेशन करने के लिए ये बहुत अच्छी एल्गोरिदम है when you are having two classes, ठीक है। तो अच्छा, ये भी बोला था मैंने कि प्रोबेबिलिटी देता है ये, it gives probability as a result, okay. और यदि प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव से छोटी है तो आंसर इज जीरो, और यदि प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव से बड़ी है तो आंसर इज वन, ठीक है। ये काम करता है मेरा लॉजिस्टिक रिग्रेशन। फिर आपसे ये मैंने कॉस्ट फंक्शन की बातें रखी थी सामने। Let me share the entire screen now, और ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, थोड़ा सा अभी अच्छे लेवल वाला मैथ्स होने वाला है।
तो आपसे डिस्कशन हुआ था मेरा कॉस्ट फंक्शन को लेकर ऑफ लॉजिस्टिक, ठीक। और इसका कॉस्ट फंक्शन होता है, आपने एक एग्जांपल देखा था एक्चुअल और प्रेडिक्टेड वाला, ठीक है। यानी कि मेरे पास ए है और बी है, यदि actual A equal to one, B zero आ रहा है तो प्रिडिक्शन मेरा मॉडल देता है probability, then it will give A का पॉइंट एट एंड बी का पॉइंट टू। ये प्रीवियस लेक्चर के अंदर है सारी बातें। And then you will apply formula for cross entropy, ठीक है, जो कि होती है, जो कि होती है y log p minus बाहर है, minus of one minus y log of one minus p, ये होती है क्रॉस एंट्रोपी। और यही कॉस्ट फंक्शन है मेरा लॉजिस्टिक रिग्रेशन का, वेयर y जो है आपका ये है वन या ज़ीरो, दो पॉसिबल आउटकम है ना आपके पास, बाइनरी है ना वो, तो या तो वन आएगा या ज़ीरो आएगा। वन कब आएगा y? जब आपके पास माइनस लॉग पी होगा, और ज़ीरो कब आएगा? जब आपके पास minus log of one minus P होगा, तब ज़ीरो आएगा, ठीक है। यही था आपका जो कॉस्ट फंक्शन, ठीक। और इसको मैंने स्प्लिट करा, ये समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ, बता चुका हूँ पहले भी, ठीक। ऑलराइट, सो मुझे क्या करना है, अगेन इसी कॉस्ट फंक्शन को मैं वापस से लिखूंगा, ठीक है, एंड पूरा मैथ्स करना है, इसे सॉल्व करना है मुझे, ठीक है, that's what I need to do, ठीक। तो अब नया पेज मैं वापस से पिकअप कर रहा हूँ, इस पेज को लीव कर रहा हूँ, ठीक है, और ध्यान से सुनते और समझते जाना। अब आप, मेरा कॉस्ट फंक्शन है C F is equal to minus y log p minus of one minus y log of one minus p. P की वैल्यू जस्ट अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बता दी, क्या है पी की वैल्यू। पी की वैल्यू क्या थी? वन अपॉन वन माइनस या sorry one upon one plus e की power minus beta naught plus beta one x, वो है पी की वैल्यू, ठीक है। सो अभी क्या कर रहा हूं मैं, पी की वैल्यू यहां पर सब्स्टिट्यूट कर रहा हूं। So minus y log of, ये जो y है ना, ये जीरो और वन वाला y है ना, ठीक है, और p की वैल्यू है one upon one plus e की power minus beta naught plus beta one x, ये है। तो अभी थोड़ा सा हाल फिलहाल में बार बार इतना बड़ा लिखने का मेरे को बनेगा नहीं, तो मैं इसको कैपिटल ए लिख देता हूँ, ठीक है, माइनस कैपिटल ए ऐसा लिख देता हूँ, where a is equal to beta naught plus beta one x, ऐसा बोल देता हूँ मैं, क्योंकि वो बार बार कहाँ बड़ा लिखूँगा मैं, तो ऐसा मैं लिख देता हूँ y की जगह, ठीक है। And one minus of one minus y log of one minus p, यानी ये हो जाएगा one minus one upon one plus e की पावर माइनस ए, ऐसा हो जाएगा, ठीक है। फिर इसको आगे बढ़ाते हैं, सॉल्व करते हैं। This is equal to minus y log of one upon one plus e की power minus a minus of one minus y log of, यहाँ एलसीएम ले लो आप, सो वन प्लस ई की power minus a minus of, देखो ऐसा हो जाएगा, वन प्लस ई की power minus a minus one divided upon one plus e की पावर माइनस ए, ये हो जाएगा। तो ये वन से वन निपट जाएगा, ठीक है। आपने एलसीएम ले लिया तो ये आपको रिजल्ट मिला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं लिखूंगा this is minus y log of, ये पूरा की पूरा as it is, minus of one minus y, अब यहां पर मेरे को बचेगा लॉग ऑफ ई की power minus a upon one plus e की पावर माइनस ए, ये बचेगा मुझे, ठीक है। और चाहो तो मैं ये भी लिख देता हूँ one upon one plus e की पावर माइनस ए, ऐसा लिख देता हूँ, कोई इशू नहीं है, ठीक। अब again we can pick up a formula, जैसे लॉग का होता है ना property, log of a by b, log की प्रॉपर्टी होती है ए बाय बी, ओके, तो वो होगा log a minus log b, ऐसा होता है। तो I can take this is equal to minus y log a by b is equal to log one minus log of this, तो लॉग वन जीरो होता है, ठीक है, तो zero minus log of one plus e की पावर माइनस ए, तो ये हो जाएगा minus log of one plus e की पावर माइनस ए, बस यही बचेगा यहाँ पे, फिर ये माइनस जो है उसको लिखे रहने दो, माइनस वन माइनस वाई ऐसा ही रहने दो। इसको भी करो, ये हो जाएगा लॉग ई की power minus a minus of log of one plus e की पावर माइनस ए, ऐसा हो जाएगा ये। ठीक है, that's what I can write. ठीक है, ऑलराइट, इतना आया। देन आप एक काम करिए, ठीक है, इतना आ गया है। अब आप ये वाली जो टर्म है पहली वाली, ये माइनस और माइनस ये हो गया प्लस, तो it will be y log of one plus e की पावर माइनस ए, और यहाँ ये माइनस ये वाला रहा, और एक बड़ा ब्रैकेट लगा रहा हूँ, वन इंटू दिस, मतलब ये पूरा वन, वन इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, तो हो जाने दो, क्या आ रहा है आंसर, वो हो जाएगा लॉग ई की power minus a minus of log one plus e की पावर माइनस ए, ऐसा आ गया। ठीक है, ये वन जब मल्टीप्लाई हुआ तो दोनों से होगा, ये आया। अब फिर माइनस वाई मल्टीप्लाई होगा इनसे, तो minus y into log of e की पावर माइनस ए, और ये minus y into into plus minus, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so plus y log of one plus e की power minus a, one plus e की पावर माइनस ए, ऐसा आ जाएगा। ये मैं ब्रैकेट क्लोज कर रहा हूँ। उसके बाद एक काम करिए, आप ये जो बाहर माइनस है ना उसको उठा के अंदर ले जाओ। So what you are going to get, नई शीट पर आ रहा हूं मैं। अब आपके पास यहां पर बचा था equal to y log of one plus e की पावर माइनस ए, और यहाँ जो माइनस है अब मैं उसको अंदर लेकर जा रहा हूँ, यहाँ वो हो जाएगा माइनस लॉग ऑफ ई की power minus a minus log of e की पावर माइनस ए, और फिर ये माइनस और ये माइनस दोनों हो जाएंगे plus, so plus log of कितना हो जाएगा, log of one plus e की पावर माइनस ए, ठीक है, और फिर क्या हो जाएगा, ये माइनस ये माइनस तो हो जाएगा plus, plus y log e की पावर माइनस ए, एंड, uh, ये माइनस और ये प्लस था तो इसका माइनस हो जाएगा, it will be minus y log of one की पावर वन ई की पावर माइनस ए। अब ये और ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये भी निपटे। सो आई विल बी, अब मेरे पास बचा है सिर्फ ये माइनस लॉग ऑफ ई की पावर माइनस ए plus log of one plus e की power minus a plus y log of e की पावर माइनस ए इतना बचा हुआ है मेरे पास। ठीक है that's what I am having all right तो इतना अभी जो है हमारे पास वैल्यूज़ अवेलेबल है। तो यदि मैं मानूं ये log of to the base e है log e to the base e अच्छा ये है, देखो log of e की पावर माइनस है, बाहर एक माइनस लगा हुआ है तो आपको पता है log की property log of x to the power n वो होता है n log x, वो n आगे आ जाता है तो ये माइनस ए आगे आ जाएगा तो ये बचेगा a, क्योंकि माइनस माइनस भी प्लस हो जाएगा तो बचेगा a, और log e log e to the base e तो वो तो हो जाएगा वन, बात खत्म। फिर यहाँ पर है log वन प्लस ई की पावर माइनस ए, ठीक है, ऐसा यहाँ पर लिख रखा है, ठीक, तो कोई बात नहीं, मैं इसको एज it is ही रखता हूँ, log of one plus e की पावर माइनस है, इसको एज it is ही रहने दो, और ये है y log of again वैसा है ये, ठीक, तो मेरा क्या हो जाएगा, ये a again आगे आ जाएगा, माइनस है वो, तो minus a y a into y और log e to the base e तो वो भी खत्म हो गया, तो I am getting I am getting a minus a y plus log of one plus e की पावर माइनस ए, ये मुझे मिल रहा है। तो इतना पूरा जो है मुझे कहानी लगी सॉल्व करने की, ठीक है। ये जो मेरा कॉस्ट फंक्शन था, इतना पूरा मैथ्स लगा कर मैं इसको इतना सिंप्लीफाई कर पाया हूं। अभी तो ए की वैल्यू मुझे पुटअप करनी है यहाँ, ठीक है, that's what I will be doing, put up करता हूं मैं, देखता हूं क्या होगा, क्या रिजल्ट आने वाले हैं। तो एक मैंने कुछ मान के चला था, beta naught plus beta one x को ए माना था मैंने, ऑलराइट, तो रीसब्स्टिट्यूशन का टाइम आ गया। This is beta naught plus beta one x, ये मेरा ए है, minus beta naught plus beta one x into y and plus log of log of one plus e की पावर माइनस ए, यानी वन प्लस ई की पावर, चलो अभी फिर छोड़ देता हूं मैं इसको, माइनस ही रहने दो, वो फिर कौन लिखेगा इतना बड़ा, रहने देता हूं मैं, ठीक है। This is log, ठीक है, ये इतना लिख दिया मैंने। अब क्योंकि आप जानते हो कि बीटा नॉट और बीटा वन ये दोनों पैरामीटर्स हैं, सेम लीनियर रिग्रेशन में भी आपने देखा था कि बीटा नॉट और बीटा वन क्या है, पैरामीटर्स हैं, ठीक है। वहाँ पर भी आपके पास एम और बी था, तो आपको ऑप्टिमाइजेशन करना था, आपने डिफरेंशिएशन करा था एक एक करके, पहले बीटा नॉट से डिफरेंशिएट करा पूरी इक्वेशन को, तब बीटा वन कांस्टेंट की तरह बिहेव कर रहा था, और अब की केस में यही है, बीटा नॉट से पहले मैं डिफरेंशिएट करूँगा बीटा वन कांस्टेंट होगा, फिर बीटा वन से करूँगा तो बीटा नॉट कांस्टेंट होगा। इस तरीके से चीजें चलेंगी यहाँ पर। ऑलराइट, ठीक, तो करते हैं ये काम, ठीक है। So, uh, let, let me differentiate this complete equation with respect to beta naught first. ऐसा करते हैं। तो हो सकता है मुझे वापस से यहाँ पर लिखना पड़े, नए पेज पर लिख देता हूँ तो वो बेटर रहेगा। So I am having, let us suppose theta, ये कॉस्ट फंक्शन है, मेरी value theta is equal to beta naught plus beta one x, ये लिखा, okay, minus beta naught plus beta one x into y minus, चलो वाई आगे लिख देता हूँ, beta naught plus beta one x ऐसा लिख देता हूँ, and then I am having log of log of one plus e की पावर माइनस ए plus log of one plus e की पावर माइनस ए, यानी ए वही है beta naught plus beta one x, अभी कुछ करा नहीं, और मुझे अब इसको पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है, ठीक है, delta theta upon delta beta naught, ऐसा करना है मुझे। तो यदि मैं पार्शियल डिफरेंशिएशन पर जाऊँगा, okay, if I do this thing, तो भाई आप ये ध्यान रखिए यहां पर, ठीक है, करते हैं बीटा नॉट का पार्शियल डिफरेंशिएशन बीटा नॉट के साथ वन, बीटा वन भाई यहाँ इस स्थिति में कांस्टेंट की तरह बिहेव कर रहा है, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो जीरो आएगा, तो ये तो हो गया जीरो, खेल खत्म। अब यहाँ माइनस वाई है, चलो यदि अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ मैं माइनस वाई को, तो ये हो जाएगा बीटा नॉट वाई और ये हो जाएगा बीटा वन एक्स और वाई, ऐसा हो जाएगा। तो बीटा नॉट का जब डिफरेंशिएशन होगा with respect to beta naught तो ये तो वन हो जाएगा, तो मेरे पास सिर्फ माइनस वाई बचेगा, बाकी ये वाली टर्म पूरी जीरो हो जाएगी, खत्म, ठीक है, वो जीरो हो जाएगी। अब मेरे पास बचा आखिरी लॉग, तो लॉग का डिफरेंशिएशन क्या होता है, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन एक्स, तो पहले मैं लिखूँगा वन अपॉन ये पूरा वन प्लस ई की पावर माइनस ए, क्योंकि आप ये जान, जानते हैं, समझना पड़ेगा, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन एक्स, ठीक है, तो भाई हमने पहले ये डिफरेंस, ये लॉग का डिफरेंशिएशन हो गया वन अपॉन ई की पावर माइनस ए, लेकिन बात अभी खत्म नहीं हुई है, अभी तो सिर्फ लॉग का डिफरेंशिएशन हुआ है। अभी मेरे पास भाई ये अंदर, अब मुझे ब्रैकेट के अंदर जाना है, ठीक है, अभी सिर्फ लॉग का डिफरेंशिएशन हुआ है, then I will do the differentiation of one plus e की पावर माइनस ए, इसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा मुझे। तो इसका डिफरेंशिएशन होगा वन का तो जीरो हो गया, ई की पावर माइनस ए का डिफरेंशिएशन होता है माइनस ऑफ ई की पावर माइनस ए, ये डिफरेंशिएशन होता है उसका, ठीक है। जो इसका माइनस है वो आगे आ जाएगा, और अरे ये बड़ा आसान है भाई, डिफरेंस कोई जैसे बड़ी बात नहीं। ई की पावर माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस ऑफ ई की पावर माइनस एक्स होता है, ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो आपको जो टर्म लिखी है, लिखी है वो है लॉग ऑफ वन प्लस ई की पावर माइनस में, तो पहले लॉग का डिफरेंशिएशन, फिर अंदर जो टर्म है उसका डिफरेंशिएशन, ये होगा। और अभी भी मेरा डिफरेंशिएशन खत्म नहीं हुआ है। देखिए पहले तो मैंने लॉग का करा, फिर ये अंदर इनका इसका करा पावर का, अब मेरे पास ए में अभी भी beta naught plus beta one x है, तो पावर का डिफरेंशिएशन होगा डॉट, तो पावर, अब, अब क्या डिफरेंशिएशन होने वाला है मेरे पास अंदर ए का, तो ए, ए में मेरे पास है beta naught plus beta one x, तो बीटा नॉट का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, beta naught x, beta naught का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, बीटा वन एक्स जो है उसका डिफरेंशिएशन जीरो, खेल खत्म, उसका नहीं करना। इतना मुझे रिजल्ट मिल रहा है, ठीक है, that's what I am getting. तो इसको वापस से लिखता हूं, ये हो जाएगा वन माइनस वाई प्लस, हाँ प्लस नहीं आएगा, प्लस नहीं आएगा, ये माइनस है ना, माइनस ई की power a upon one plus e की पावर माइनस ए, माइनस आएगा यहाँ। और एक काम करता हूं मैं, इन दोनों का कॉम्बिनेशन बना लेता हूं, तो ये हो जाएगा वन माइनस ई की power minus a one plus e की power minus a minus y, Y उसको अलग कर लिया, यहाँ एलसीएम ले लेता हूं इनका, तो ये हो जाएगा वन प्लस ई की power minus a minus e की power minus a one plus e की पावर माइनस ए, तो ये दोनों निपट गए, माइनस वाई, तो ये मेरे पास बचा one upon one plus e की power minus a minus y, ये बचा। और ये होता है obviously you know probability P, तो पी माइनस वाई। तो आपके सामने इतना पूरा मैथ्स करके मैं आया हूं, ठीक है, पूरा डेरिवेशन मैंने आपके सामने करा, और this is the result which you are getting. यानी कि कॉस्ट फंक्शन को जब आप with respect to beta naught करोगे तो the answer is P minus Y.
ये मिल रहा है। ठीक है, इतना सिंप्लीफिकेशन कर दिया। अभी खत्म नहीं हुआ भाई, बीटा वन भी तो बचा हुआ है। तो आपको थीटा को बीटा वन से भी तो पार्शियली डिफरेंशिएट करना है, उससे भी देखेंगे क्या आंसर आता है, क्योंकि दोनों पैरामीटर से होता है ना पार्शियल डिफरेंशिएशन, तो अभी बीटा नॉट से हुआ है। ओके, तो भाई वापस से अपनी इक्वेशन पिकअप करो। ये है मेरी इक्वेशन, फिर से लिखना पड़ेगी मुझे। तो ऐसा होगा, theta equal to again beta naught plus beta one x, then I am having minus y into beta naught plus beta one x plus log of one plus e की पावर माइनस ए, ये होगा। अब करिए delta theta upon delta beta one, इससे करिए तो भाई ये तो निपट गया बीटा नॉट। अब बीटा वन से करोगे तो ये बीटा वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा, मेरे पास बचेगा एक्स, है ना, एक्स से मल्टीप्लिकेशन में था तो बीटा वन का पार्शियल डिफरेंशिएशन होता है वन। फिर minus y into beta naught, ये निपट गया। अब minus y into x into beta one, तो बीटा वन का हो जाएगा वन, एक्स और वाई मल्टीप्लिकेशन में है तो माइनस एक्स इंटू वाई, ये रहे, ठीक है, ये मेरे पास रहे। अब यहां पर आ जाओ, इसके बारे में आप जानते ही हो, लॉग का डिफरेंशिएशन, लॉग का differentiation you very well know कि वो होगा आपका plus one upon one plus e की पावर माइनस ए, ये होगा लॉग का डिफरेंशिएशन डॉट पावर का डिफरेंशिएशन माइनस ई की पावर माइनस ए डॉट, ये पावर का यहां तक तो खेल खत्म हुआ, यहां तक वैसे ही होगा जो पहले करा था। ए, ए को लिखोगे beta naught plus beta one x, तो बीटा नॉट का डिफरेंशिएशन हो गया जीरो और बीटा वन एक्स का डिफरेंशिएशन होगा एक्स, क्योंकि बीटा वन का हो जाएगा वन और एक्स बच जाएगा मेरे पास, इतना आएगा रिजल्ट। ठीक है, नाउ वैसे ही खेल करना है जैसे पहले करा था आपने, एक्स माइनस एक्स वाई और ये माइनस है, ठीक है, तो माइनस ई की power minus a into x divided by one plus e की पावर माइनस ए, ये हो गया।
क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो आप यहाँ पर। तो एक काम करिए, एक्स वाई को तो आप अलग कर दीजिए अभी, सिर्फ एक्स के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई करना है ना। तो ये मेरे पास हो जाएगा एक्स माइनस ई की power minus a into x upon one plus e की पावर माइनस ए, ये माइनस एक्स वाई को अलग कर दो, यहाँ ले आओ। यहाँ अपन एलसीएम लेंगे तो ये x था ना, तो इधर मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा x plus x into e की power minus a minus x into e की power minus a whole divided by one plus e की power minus a, minus x y यहाँ रहा, ये दोनों निपट जाएँगे। So I will be getting, ये बचेगा x वन प्लस ई की power minus a minus x y, और ये क्या है अगेन p, तो x into p minus x y, x common निकाल लो तो p minus Y, ये लो, ये इसका सोल्यूशन हो गया। ये होगा delta theta upon delta beta one, ठीक है, ये वैल्यू आपको मिल गई, ठीक है, दोनों सॉल्व कर दिए मैंने। ओके, ये आपका जो पार्शियल डिफरेंशिएशन से आया है with respect to beta one आया है, बीटा नॉट का आया था पी माइनस वाई और बीटा वन का आ गया x into p minus y, ठीक है। और ये डिफरेंशिएशन करने का उद्देश्य क्या होता है, हम ये चाहते हैं ना कि आ, मुझे मिसक्लासिफिकेशन कम हो, यानी ऑप्टिम कॉस्ट फंक्शन जो है वो ये दर्शाता है कि आपका कॉस्ट फंक्शन यानी कि जितने भी लॉसेस होते हैं आप उन सबका एवरेज कर रहे हो ना, ठीक है। लॉस यानी हर एक स्टेप पर जो एरर आ रहे हैं, तो मैं चाहता हूं मेरा कॉस्ट फंक्शन कम हो और दो ही पैरामीटर हैं जो कि बदल, बदले जा सकते हैं, बीटा नॉट और बीटा वन। बाकी एक्स और वाई थोड़ी ना बदल पाओगे तुम, वो तो आपका डेटा है, एक्स आपका इनपुट फीचर है, वाई टारगेट है, वो थोड़ी ना बदलोगे। जो कुछ बदलाव कर सकते हो वो इन्हीं में ही कर सकते हो आप। ओके, तो आपने जो है यहाँ पर कर दिया, ठीक, दोनों आ गए। और हम ये कहते हैं कि भाई delta beta naught upon, sorry, delta theta upon delta beta naught, this should be equal to zero, and delta theta upon delta beta one, this should be also equal to zero. ये ऑप्टिमाइजेशन की बातें होती है ना, मतलब ग्रेडियंट जीरो के बराबर होना चाहिए, यही कहते हैं अपन, ठीक है। हालाँकि अब आपको पार्शियल डिफरेंशिएशन निकाल दिया, उसके आगे की फिर कोई कहानी नहीं है, ठीक है, उन्होंने कहा कि आप ग्रेडियंट जब निकालें तो इक्वल टू ज़ीरो तो नहीं, आप जब निकालें तो वो इसके बराबर होना चाहिए। जब भी आप delta theta upon delta beta naught करोगे तो that should be equal to P minus Y, और मतलब ऐसा होना चाहिए, एंड ये होना चाहिए x into P minus Y, ऐसा होना चाहिए उन्होंने बोला। तो आप जो है आपकी इक्वेशन मतलब जो है ऑप्टिमाइजेशन हुआ और आपको मिसक्लासिफिकेशंस नहीं मिलेंगे। ठीक है, these are the values for it. Okay, इतना मैथ्स था लॉजिस्टिक रिग्रेशन के अंदर। ठीक, तो भाई वापस से मैं नोट्स पर आ जाता हूँ। ये सब पढ़ लिया आपने। लॉजिस्टिक रिग्रेशन सुपरवाइज्ड टेक्निक है जो कि क्लासिफिकेशन करती है, प्रोबेबिलिटी देती है, लॉजिट फंक्शन है, सिग्मॉइड फंक्शन है, सब पढ़ लिया आपने। बाइनरी क्लासिफिकेशन करती है खास करके, तो इसका यही काम है बाइनरी वाला। मल्टी क्लासिफिकेशन भी कर देगी, ये भी पढ़ा दिया मैंने प्रीवियस रिकॉर्डिंग में, सब कुछ है। इसका अजम्पशन यही है कि भाई कोलिनियरिटी कोरिलेशन नहीं होना चाहिए फीचर में, ये तो मैं पहले भी कहता आ रहा हूँ। कोई भी एल्गोरिथम उठा लो मशीन लर्निंग की, कोलिनियरिटी कोरिलेशन नहीं होना चाहिए, नहीं तो ओवरफिटिंग। ठीक है, और रिलेशनशिप लॉग ऑफ ऑड्स की होगी, बस यही खास था, बाकी कुछ नहीं। बाकी कोई डिमांड नहीं है लॉजिस्टिक की सच कि मेरे को डेटा ऐसा करके दो। क्लासिफिकेशन के लिए यूज करते हैं अपन, और मैंने बता दिया था लीनियर रिग्रेशन फेल हो गया था, किस कारण से फेल हुआ था ये भी बता दिया था, क्योंकि लीनियर रिग्रेशन जो देता है वो प्रिडिक्शन देता है और वो कंटिन्यूस वैल्यूज देता है, पॉइंट में आ सकती है। ठीक है, लॉजिस्टिक रिग्रेशन ऐसा काम नहीं करता। लॉजिस्टिक रिग्रेशन आपको जीरो देगा या वन देगा, प्रोबेबिलिटी बेस्ड है, उस पर बात होती है। ठीक है, ये भी बता दिया था आपको। ये लॉग ऑफ ऑड्स वगैरह अभी आपने देख ही लिए हैं, इसके बिहाफ में पूरा सॉल्व कर लिया है। ठीक है, डिसीजन बाउंड्री बता दिया था। कॉस्ट फंक्शन मैंने आपको ये बता दिया, ये था मेरा कॉस्ट फंक्शन, इसी को तो लेकर सॉल्व करा है अभी मैंने, इसी को तो लेकर अभी पूरा एक सॉल्व सोल्यूशन बन के सामने आया। ये कॉस्ट फंक्शन है, इसी को ही क्रॉस एंट्रोपी बोलते हैं जो लिखा हुआ है, दिस इज क्रॉस एंट्रोपी, आगे बहुत काम आने वाला है। ठीक है, फिर इंफॉर्मेशन थ्योरी भी बताया था आपको कुछ पार्ट कि भाई आ, ये क्या मतलब है, क्यों लगा रहे हो ये लॉजिस्टिक, मतलब इसकी बैकएंड क्या कहानी है। तो इंफॉर्मेशन वाली बात हुई थी कि कोई इवेंट होता है तो उससे कितनी इंफॉर्मेशन निकलेगी, तो आपको लॉग लगाना पड़ता है यहाँ पे। ठीक है, प्रोबेबिलिटी निकालनी पड़ती है यहाँ पे। ठीक है, और यहाँ आपने बोला था कि फॉर एनी इंफॉर्मेशन, यानी कोई इवेंट हुआ, if any of the event occurred, amount of information gain when an event occurred is minus log of p।
ठीक है, ये होता है माइनस लॉग ऑफ़ पी, ये शनॉन ने बोला था। और फिर इसी से ही आपने एंट्रोपी निकाला, वो होता है minus P x log of P x, ये होती है entropy. That means uncertainty, degree of uncertainty. तो यहाँ पर आप ये तो कर रहे हो, अनसर्टेनिटी की ही तो बात कर रहे हो, क्योंकि या तो ज़ीरो भी आ सकता था, वन भी आ सकता था, ये तो अनसर्टेनिटी है आपकी। ठीक है, फाइन। तो एंट्रोपी बता चुके हैं, मैथ्स में भी बताया था, यहाँ पर फिर बताया मैंने। ओके, एंड then फिर क्रॉस एंट्रोपी ये पढ़ा था आपने, और वो पूरा फॉर्मूला ही क्रॉस एंट्रोपी वाला है जो कॉस्ट फ़ंक्शन का है। ठीक है, तो इनसे ये पता, क्रॉस एंट्रोपी यानी का यानी क्या मतलब, you are having two distribution P and Q, जो अभी बना के बताया कुछ देर पहले, एक्चुअल एंड प्रिडिक्टेड। ठीक है, जो भी बताया था ना आपको, वही है ये क्रॉस एंट्रोपी, एक्चुअल और प्रिडिक्टेड, और जो पूरा फॉर्मूला है, तो पूरा फॉर्मूला यहीं से ही आया है, क्रॉस एंट्रोपी से ही बना है वो। ठीक है, ये देखो वापस से आपको याद आ जाएगा ये। ठीक है, कि आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, वो एप्पल है, तो ऑब्वियसली एक्चुअल वैल्यू उसकी एप्पल है, तो एप्पल इक्वल टू वन, और मॉडल का प्रेडिक्ट करके दे रहा है कि भाई जो ऑब्जेक्ट है वो 80 परसेंट चांसेस है कि एप्पल है और 20 परसेंट चांसेस है कि वो पीच है। यहाँ पर पीच ज़ीरो होगा। तो आपसे बोला गया कि क्रॉस एंट्रोपी निकालो आप, तो क्या लिखोगे, one into log of point eight, zero into log of point two, ये प्रोबेबिलिटी होती है, मतलब क्रॉस एंट्रोपी। ये देखो, और यही लगाई गई है क्रॉस एंट्रोपी उस कॉस्ट फ़ंक्शन में, और इसी को मैं पार्शियल डिफरेंशिएशन कर कुरा के आपके सामने भी पूरा सॉल्व करके रखा। ये तो कलाकारी करी थी। ठीक है, ये हुआ। अब ये कोई न्यूमेरिकल में दम नहीं है, ठीक है, वो तो सब लॉग वॉग लगाना है। तो लॉजिस्टिक रिग्रेशन जो है बाइनरी क्लास, अभी तो आपने देख लिया कि सर जीरो, अभी आप जो हमें बता रहे हो वो जीरो और वन वाला फंडा बता रहे हो आप कि ऐसा डेटा है और मतलब बाइनरी क्लासिफिकेशन करना, ये ये तो लॉजिस्टिक, ये सिग्मॉइड फ़ंक्शन है। आपने हमें ये बताया कि it is very well for binary classification, लेकिन सर यदि मल्टी क्लासिफिकेशन हुआ तो, यानी कि मेरे पास टारगेट में ये मेरा डेटा है, ठीक है, और टारगेट में ज़ीरो वन एंड टू तीन क्लास हुई तो कैसे करोगे क्लासिफिकेशन? ज़ीरो और वन का बता दिया आपने बाइनरी का, मल्टी क्लासिफिकेशन के लिए लॉजिस्टिक रिग्रेशन क्या अज्यूम करता है? तो इसमें भी ये थोड़ा जो है अपनी तरफ से इसको खेल तो देखो यही करना है, खेल तो उसको ये करना है, लेकिन ये कैसे करेगा इस टाइप का वर्क, तो उसके लिए, इसके लिए ये अज्यूम करता है वन वर्सेस ऑल, यानी कि, यानी कि we are going to tra-, uh, treat separate binary logistic regression classifier for each class. यानी कि क्या करेगा, ये बनाएगा 0 वर्सेस 1 एंड 2, फिर ये बनाएगा 1 वर्सेस 0 एंड 2, और फिर बनाएगा 2 वर्सेस 0 एंड 1। ऐसे चलेगा ये। मतलब करना तो इसे दो, इनके बीच में ही, दो के बीच में ही है, यानी 0 वर्सेस 1 एंड 2, फिर 1 versus 0 and 2, then 2 versus 0 and 1। ठीक है, ऐसे ही चलना है इसे। ऑलराइट, तो 1 वर्सेस ऑल करता है ये मल्टी क्लासिफिकेशन में, ये फंडा है इसका। ऑलराइट, बताया गया। तो 1 versus all, for each classifier one class is treated as a positive, all other, all other are grouped together. Grouped, तो मैंने वही काम करा, ग्रुपिंग कर दी, बाकी बची हुई जितनी भी है। तो यदि ये पॉजिटिव है तो पूरी जो बची हुई है उनको नेगेटिव मानेगा ही, और फिर ये पॉजिटिव है तो इनको नेगेटिव मानेगा, फिर ये पॉजिटिव है तो इनको नेगेटिव, ऐसे ही करता है ये काम। वन वर्सेस ऑल वाला फंडा है। हाँ, यदि आपको सिर्फ दो क्लास दे रखी हो 0 1 तो कोई इशू नहीं है, वो तो जो करता था रेगुलर काम वो कर ही रहा है ये वाला, ठीक है, ये वाला। लेकिन यदि एक से अधिक क्लासेस हैं तो ग्रुपिंग करेगा, फिर ये एक एक को उठाएगा वर्सेस बाकी बची को ग्रुप कर लेगा। ऑलराइट, तो during prediction run all the classifier, ठीक है, सबको सब, सा-, सभी निकाले जाते हैं, ठीक है, एक साथ सब रन होंगे फिर, ठीक है। This approach is simple, easy to implement but might not perform well on imbalanced data. Simple है, ठीक है, आपने देख लिया कि वन वर्सेस ऑल कर रहा है, it can be, it's a simple approach but still मतलब जो है यदि अनबैलेंस्ड डेटा हुआ, अनबैलेंस्ड बोले तो अनबैलेंस्ड डेटा का मतलब यानी आपके पास डेटा सेट दे रखा है, ऐसा डेटा सेट दे रखा है आपको जिसमें मल्टी क्लासेस तो हैं, 0 भी हैं, 1 भी है और 2 भी है, लेकिन उसमें देखो ये अनबैलेंस्ड डेटा है। क्यों? क्योंकि इसमें 0 की संख्या 4 है, 1 की संख्या 2 है और 2 सिर्फ एक ही बार आ रहा है, तो ये अनबैलेंस्ड डेटा है। देखिए भाई, मशीन लर्निंग में आप जब क्लासिफिकेशन करते हो तो डेटा बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस यानी कि भाई यदि ज़ीरो चार हैं तो मेरे को वन भी चार चाहिए और टू भी चार चाहिए। ऐसा नहीं होगा कि ज़ीरो चार है और वन दो है और टू वन है तो तुम इसी से ट्रेनिंग मारने लग गए। यदि ऐसा करोगे तो मेरा मॉडल ज़ीरो के बारे में ज़्यादा सीखेगा, फिर वन के बारे में और टू के बारे में सबसे कम सीखेगा। लेकिन रियल वर्ल्ड में यदि आपके पास टू ज़्यादा आया तो भाई ये मॉडल फेल हो जाएगा। वो बोलेगा कि कि क्या बोलेगा कि भाई ज़ीरो ही आ रहा है आंसर, तो मिसक्लासिफिकेशन होंगे ऐसी स्थिति में। So you have to balance your data. कैसे करते हो? उसकी सैंपलिंग टेक्निक होती है, ठीक है। दो टाइप की होती है, एक होती है अंडर सैंपलिंग और एक होती है ओवर सैंपलिंग। ओवर सैंपलिंग का मतलब यह है कि माइनॉरिटी क्लास को मेजॉरिटी के बराबर बनाना, ये होती है ओवर सैंपलिंग। अंडर सैंपलिंग होती है मेजॉरिटी क्लास को माइनॉरिटी के बराबर बनाना, यानी इसकी संख्या कम कर देना, ये होती है अंडर सैंपलिंग। तो भाई इन जनरल अपन ओवर सैंपलिंग करते हैं, यानी माइनॉरिटी को मेजॉरिटी के बराबर बनाते हैं, यानी कि हम क्या करते हैं, इसमें डुप्लीकेट्स जोड़ देते हैं और इसकी संख्या इसके बराबर बनाते हैं, ये काम करते हैं अपन। तो स्मोकिंग की भी मतलब स्मोकिंग नहीं, सैंपलिंग की भी स्मोट सैंपलिंग की भी एल्गोरिदम्स होती है। जैसे ओवर सैंपलिंग मैंने बोला, सो एक एल्गोरिदम होती है that is called a SMOTE, synthetic minority over sampling technique, ठीक है, स्मोट एल्गोरिदम होती है। ये क्या करती है, माइनॉरिटी क्लास को मेजॉरिटी के बराबर बना देती है, ठीक है। अब मेरे पास सब व्यवस्थाएँ बराबर हो गई हैं, तीनों क्लास जीरो वन और टू तीनों बराबर संख्या में आ गई। अब मैं क्लासिफिकेशन एल्गोरिदम लगा सकता हूं। यदि अलग-अलग हो तो मत लगाना, ऐसी स्थिति में मेरा मॉडल बायस हो जाता है, यानी वो सिर्फ एक की तरफ झुकेगा, सबको बराबरी का आप मानोगे तो जाके मॉडल लगाना, ठीक है। ये काम करते हैं, वो अपन जब प्रोजेक्ट और ऐसे में मैं चर्चा करता हूँ वहां पर आपके सामने आएगा, ठीक है, उस समय देखेंगे एप्लीकेशन पार्ट, ठीक है। ऑलराइट, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं, इसमें और क्या है, लेट मी टेल यू. हम्म, तो यहाँ पर है, ठीक है, ये बता दिया। तो मल्टी क्लासिफिकेशन है भाई, ये वन वर्सेस ऑल का खेल खेलता है। एक तरीका और है सॉर्ट मैक्स फंक्शन। तो सॉर्ट, ये सॉर्ट मैक्स फंक्शन भी मल्टी क्लासिफिकेशन करता है, ठीक है, वो भी मल्टीपल क्लासेस को हैंडल करता है। Instead of outputting binary, each class, each class has its own output probability. यानी यहाँ पर ये बोलता है भाई मैं बाइनरी नहीं चलूंगा, ठीक है, वहाँ पर मैं बाइनरी नहीं चलूँगा, लेकिन मैं क्या करूँगा, हर एक क्लास की प्रोबेबिलिटी बताऊँगा कि कितनी बन रही है। यानी कि कैसे, देखिए ऊपर वाले में आपने लिखा था वन वर्सेस ऑल, यहाँ पर ये वन वर्सेस ऑल नहीं करता। सॉर्टमैक्स क्या करता है, ये भी मल्टी क्लासिफिकेशन के लिए ही है। सॉर्टमैक्स क्या करता है, वो बोलेगा कि भाई तुम्हारे पास तीन आउटपुट है ना, तीन है, तो सॉर्टमैक्स फंक्शन ये बोलेगा, ये भी प्रोबेबिलिटी बताएगा ऐसे, जीरो के आने की प्रोबेबिलिटी 80 परसेंट, वन के आने की प्रोबेबिलिटी पाँच परसेंट और टू के आने की प्रोबेबिलिटी पंद्रह परसेंट, ऐसा बताएगा ये। सारी प्रोबेबिलिटी का सम वन के बराबर होना चाहिए। लेकिन ये वन वर्सेस ऑल नहीं करता, ये हर एक की प्रोबेबिलिटी देता है, ये सॉर्टमैक्स फंक्शन। ठीक है, तो जैसे जीरो के आने की प्रोबेबिलिटी 80, वन के आने की पांच परसेंट, टू के आने की पंद्रह परसेंट, जिसकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा वो जीत जाएगा, विनर। ऐसा करता है सॉर्टमैक्स फंक्शन। और सॉर्टमैक्स भी ऐसे दिखता है जैसे सिग्मॉइड है ना, वैसे दिखता है वो भी। ठीक है, तो आप मल्टी क्लासिफिकेशन में इसको भी लगा सकते हो, इस अप्रोच को भी फॉलो कर सकते हो। ठीक है, तो सिग्मॉइड जो है या लॉजिस्टिक रिग्रेशन है, इन जनरल बाइनरी क्लासिफिकेशन के लिए यदि ज्यादा क्लासेस हुई तो वन वर्सेस ऑल करेगा वो, और नहीं तो सॉर्टमैक्स लगाना हो। इसमें हर एक की प्रोबेबिलिटी मिलेगी, जिसकी हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी वो आंसर होगा, ये काम करता है। ठीक है, तो ये चीजें लिखी गई हैं यहाँ पर। ऑलराइट, एडवांटेज क्या है लॉजिस्टिक रिग्रेशन के? भैया सिंपल एल्गोरिथम है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ज्यादा कोई लफड़े धफड़े है नहीं। सिंपल बाइनरी क्लासिफिकेशन करती है, कर देगी, वो आपको निकाल लेती है। छोटे डेटा सेट पर अच्छा है, इजीली है, परफॉर्म आसान है, तो इसमें कोई ज्यादा हार्ड एंड फास्ट मैथ्स नहीं लग रही। देखिए हमारा ध्यान होता है एडवांटेज में कंप्यूटेशंस पे, कितनी गणित लग रही है, ये इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि मशीन लर्निंग की यदि बात करूँ मैं तो kind of maths which is used here is quite, मतलब सिंपल ही लेके चलो आप, सिंपल ही, इतना ज्यादा कोई टफ नहीं है। वो तो डीप लर्निंग जब आती है ना तब मजे आते हैं। मशीन लर्निंग में सिंपल मैथमेटिकल मॉडल्स हैं। आपने देखा लॉजिट ही तो लग रहा है, लॉजिट फंक्शन, और आपने बस उसी का उपयोग कर रहा है और कुछ नहीं, प्रोबेबिलिटी निकाल रहा है, और कोई हार्ड एंड फास्ट मैथ्स थोड़ी ना लगी। तो इसमें यही तो फायदा है, इट गिव्स प्रोबेबिलिस्टिक आउटपुट। ठीक है, यही फायदा है इसका, प्रोबेबिलिटी निकालता है आउटकम की, जीरो की कितनी, वन की कितनी।
ठीक है, ऐसे प्रोबेबिलिटी निकालता है ये। ठीक है, works well with linearly separable data, यानी कि आपका जो क्लासेस हैं यदि एक लाइन से सेपरेट हो जाए, यानी वही बाइनरी क्लासिफिकेशन में सबसे शानदार, वो बोलता है कि भाई मैं सबसे अच्छी स्कोर दूँगा बाइनरी क्लासिफिकेशन पे, I am the best, ये एडवांटेज है। लिमिटेशन क्या है भैया, मल्टी क्लासिफिकेशन इसकी लिमिटेशन है। ठीक है, वहाँ पर हो सकता है ये अच्छे स्कोर ना दे, और उसने कह भी दिया था यदि डेटा अनबैलेंस्ड हो तो वहाँ पर मैं अच्छा रिजल्ट नहीं दूँगा। ठीक है, वहाँ इशू हो जाएगा। दूसरा, it is limited to linear decision boundary. अभी भी लॉग ऑफ ऑड्स निकालते तो हो आप, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट के बीच में जो रिलेशनशिप है वो लॉग ऑफ ऑड्स वाला ही है। ठीक है, but if the true relationship is not linear तो लॉजिस्टिक रिग्रेशन में अंडर परफॉर्म। ठीक है, यानी आप ये जो पूरी गणित है लॉजिस्टिक रिग्रेशन की, ये इस पर निर्भर है, log of P is equal to M X plus C, इस पर है। ठीक है, तो इस टाइप का यदि रिलेशनशिप फॉलो हो रहा है, ठीक है, इंडिपेंडेंट, ये इंडिपेंडेंट और ये डिपेंडेंट, यदि इनके बीच में इस टाइप का रिलेशनशिप फॉलो हो रहा है तो गुड, नहीं तो मॉडल काम नहीं करेगा अच्छे से। जैसे लीनियर रिग्रेशन में हमने क्या बोला था कि y equal to M X plus C, यानी इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट के बीच में लीनियर रिलेशनशिप होना चाहिए। तो यहाँ पर भी कुछ वैसा इंटरनली यदि मैं बात करूँ, ये तो बोला इसने कि लॉग ऑफ इसके ये फॉलो होना चाहिए। मीनवाइल, ठीक है, मीनवाइल जब इसको पूरा सॉल्व करते हो तो आप ये जानते हो कि प्रोबेबिलिटी की वैल्यू क्या आती है, one upon one minus e की power beta naught plus beta one x. तो अभी भी ये ये इंटरनल, ये तो लीनियर है ना, beta naught plus B one beta नहीं होगा तो फिर वो आगे और भी एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब वगैरह वगैरह टर्म आएगी। तो कह रहा है ये वाला रिलेशनशिप फॉलो होना चाहिए। ठीक है, logistic regression assume the relationship in a form of log of odds, यदि ये है तो सही चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। आउटलायर के प्रति सेंसिटिव है ये, आउटलायर यानी वो वाले पॉइंट्स, फॉल्टी पॉइंट्स, ठीक है, तो भाई क्या होगा कि sensitive to the outliers, wrong entries, corrupted entries, ठीक है, वो आपके क्लासिफिकेशन या मॉडल की परफॉर्मेंस को बिगाड़ सकते हैं। कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप ये नहीं निकाल पाएगा, तो वही वो तो हर एक मशीन लर्निंग मॉडल के साथ समस्या यही है, कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप नहीं पकड़ पाएँगे वो। कॉम्प्लेक्स यानी नॉन लीनियर रिलेशनशिप, यानी एक्स और वाई के बीच में नॉन लीनियर रिलेशनशिप है, तो उनको पकड़ना मुश्किल है। तभी तो अपन डीप लर्निंग लगाते हैं, मशीन लर्निंग है तो फेल है। डीप लर्निंग खैर आपका अभी पार्ट है नहीं, ओके, मशीन लर्निंग है तो ये बात है। ठीक है, कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप नहीं पकड़ पाएगा ये। ये अज्यूम ये करता है कि फीचर्स आपस में आपस में इंडिपेंडेंट है, यही करता है, इंडिपेंडेंट फीचर्स आर देयर. ये तो हर कोई मशीन लर्निंग मॉडल अज्यूम करता है, यदि यदि नहीं हो तो गड़बड़ है, फिर नहीं तो ओवरफिटिंग पे चली जाती है बात। तो हम यही कहते हैं कि all the features should have to be independent of each other, ये होना चाहिए। ठीक है, तो ये उसके कुछ डिसएडवांटेज। बाकी तो बढ़िया इजी अच्छी एल्गोरिदम है, यूज करते हैं क्लासिफिकेशन के लिए, लगाते हैं बाइनरी क्लासिफिकेशन में। मैं रिकमेंड करूंगा लॉजिस्टिक रिग्रेशन को लगाया जाए। ठीक है, करते हैं इसको। ऑलराइट, फिर आ, बस बाकी और लीनियर और लॉजिस्टिक में क्या अंतर था, क्योंकि दोनों लीनियर मॉडल के अंदर ही आती हैं। ठीक है, दोनों को आप इंपोर्ट करते हो, लीनियर मॉडल से ही दोनों को मिलता है। From sklearn dot linear model import linear regression and from linear model import logistic regression, दोनों वहीं से निकालते हो आप। ठीक है, ऑलराइट। अब बात यह है, आपने जाना ही था कि लीनियर रिग्रेशन जो है वो अज्यूम करता है डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट के बीच में लीनियर रिलेशनशिप, और लॉजिस्टिक बोलता है लॉग ऑफ ऑड्स का रिलेशनशिप होना चाहिए, ये क्लासिफिकेशन के लिए और ये रिग्रेशन के लिए ऐसे यूज होती है। इसका आउटपुट लीनियर रिग्रेशन का हमेशा कंटिन्यूअस होगा, इसका आउटपुट डिस्क्रीट होगा, जीरो वन के बीच में देगा, ये कैटेगरिकल देगा क्योंकि क्लासिफिकेशन है। इसका आउटपुट रिग्रेशन होगा, एक स्ट्रेट लाइन आएगी, बेस्ट फिटिंग आएगी, वैसा बोलते हैं। ठीक है, लीनियर रिग्रेशन मैंने रिलेशनशिप बता दिया आपको कैसा क्या होता है, इसकी बता दी। यहां पर जो कॉस्ट फंक्शन है लीनियर रिग्रेशन के अंदर एमएससी मीन स्क्वायर एरर होगा, एमएससी, एमएई, are to score वो लेते हैं अपन लीनियर रिग्रेशन में। और यहां पर अभी अपन ने क्या लिया था लॉजिस्टिक में, क्रॉस एंट्रोपी। ठीक है, वो क्रॉस एंट्रोपी या आपका कॉस्ट फंक्शन जो आप ले रहे थे, ठीक है, जहां आपने लिखा था ना y log of p minus of one minus y log, वो वो लेते हो आप लॉजिस्टिक के अंदर क्योंकि ये प्रोबेबिलिटी बेस्ड है। और यहां पर क्या लेते हो आप MSC, mean square error, root mean square error, mean absolute error या are to score, ये सब लेते हो कॉस्ट फंक्शन में लीनियर रिग्रेशन। ठीक है, तो लीनियर रिग्रेशन भाई आपके काम आता है कंटिन्यूअस वैल्यू प्रिडिक्शन करने के लिए, जैसे हाउस प्राइस प्रिडिक्शन का प्रोजेक्ट हो गया, सेल्स प्रिडिक्शन हो गया, आ, कुछ और, तो भाई वहां पर आप लीनियर रिग्रेशन का इस्तेमाल करते हो। लॉजिस्टिक का इस्तेमाल आप करते हो क्लासिफिकेशन में, जैसे स्पैम डिटेक्शन, डिजीज डायग्नोसिस, यानी हमें जैसे करना breast cancer classification, brain tumour classification, chest x-ray pneumonia detection classification, वहां पर आप चर्न, कस्टमर चर्न प्रेडिक्शन, तो वहां पर ये आप लॉजिस्टिक का यूज करोगे, वह लीनियर काम नहीं करता। ये अंतर है दोनों।
ठीक है, तो आज मुझे आपको मैथ्स बताता, बताना था लॉजिस्टिक का, पूरा के पूरा मैथ्स, पूरा कॉस्ट फंक्शन का डेरिवेशन कर दिया, और आपको जो रेस्ट ऑफ द समरी थी लॉजिस्टिक की वो भी मैंने यहाँ पर क्लियर कर दी। ठीक है, कुछ कहना चाहते तो प्लीज कहिए, anything you want to say. I hope आपको ये पूरा समझ में आया होगा। मैं काफ़ी सिंपल वे में और स्टेप बाय स्टेप जो है वो समझाता हूँ ताकि आपको इजी लगे और आप जो कॉन्सेप्ट है हमारे एल्गोरिदम्स में, ML एल्गोरिदम्स में, आपको समझ में आए। ठीक है, क्यों यूज़ किया, किस लिए यूज़ किया, क्या रिजल्ट आ रहा था, इसके पीछे की मैथ्स क्या है। ठीक है, तो ये सारी बातें। अब यदि थोड़ा बहुत कुछ होगा तो मैं नेक्स्ट क्लास के अंदर बता दूंगा। बाकी मेरी एल्गोरिदम है सपोर्ट वेक्टर मशीन एसवीएम, जिसकी मैथ्स इन सबसे टफ है। ठीक है, और ये भी बहुत अच्छा मॉडल है। ये क्लासिफिकेशन रिग्रेशन दोनों करता है। लॉजिस्टिक तो सिर्फ क्लासिफिकेशन करता था, लीनियर सिर्फ रिग्रेशन करता था, लेकिन ये भाई जो है ये दोनों करेगा, क्लासिफिकेशन भी रिग्रेशन। मजेदार एल्गोरिदम है। ठीक है, और इसकी मैथ्स भी काफी अच्छी है। ठीक है, देखेंगे, पढ़ेंगे। All right, so that ends with the logistic regression for today's class, and, uh, हम नेक्स्ट क्लास में कनेक्ट करेंगे और आगे का पढ़ेंगे। ठीक है, let me stop the recording.